हेलो स्टूडेंज आएम रभी कुमार फ्रॉम केवी सी आर पी एफ मकामागार आज हम लोग हिश्टिरी का फर्स चेप्टर दे फ्रेंच रिविलेशन मी लोग दे विलेशन आफ सलेवरी यानि दास प्रथा क्यों किस तरह से अंत हुआ उसके बारे में हम लोग जानेंगे ठ ठीक है तो उस समय जो फ्रेंच कॉलनी थी जो फ्रेंच ओपनिवेस में जो आते थे उसको कि विलेशन आफ सलेवरी यानि दास प्रथा का उनमुलन जैकोविन रिजिम जो सासक्त है कि लिए मोश्ट प्रिवेविलेशन रिफॉर्म के रूप में था मतलब जो दास प्रथा का जो अंत किया गया उस समय जैकोविन के सासन था जो कि उसके समय में एक करांतिकारिक समासुदारकों में से एक था ये कि दास प्रथा को समाप्त किया गया ठीक है अब हम लोग जानेंगे इसमें कि दास प्रथा जो स्लेवरी जो सिस्टम था वो किस तरह से था उसके बारे में हम लोग पहले जान लेंगे तो इसमें हम लोग जानेंगे करेवियाई जो कोलनी था जो उपनी बेस में करेवियाई में आता थे जैसे में मार्टिनिक गाडलोफ और सेंट डॉमिंगो सिक्या होता था वहां से टेवाइको जो तंबाकु हुआ इंडिको जो नील की खिती होता था नील सुगर एंड कॉफी के में सफलायर था वहां से आता था है सब में आप उर्ति करता सफलाय करने वाला यही था करेवियाई कोलनी थीख है और वहां क्या सिस्टम था फ्रांसेसी यानि एरोप में कि वहां के जो लोग थे जो फ्रेंज फिफुल एरोपियंस जो अपना वर्क करने के लिए काम करने के लिए वो अधिक दूर नहीं जाना चाहते थे और फिर अनफैमिलियर लैंड जहां पर परचित जगा हो वहां प कारण क्या हुआ कि जो प्लांटेशन था जो बगान की जो खेती किया जाता था उसमें लेवर का सोटेज हो गया था लेवर के कमी हो गया था सोटेज अफ लेवर ओंड़ प्लांटेशन जहां पर बगान के जो खेती किया जाता था उसमें लेवर के कमी हो गया था जब वहां के आदमी दूर जाना नहीं चाहता था तक इसके कारण ही कमी हो गया था तो उसी कमी को पूरा करने के लिए लेवर जो सोटेज के जो कमी हो गया था उसके कारण ही इरोप से अफिरका और फिर अमिर्का इरोप अफिरका और अमिर्का इस तीनों के बीच में ट्रेंगुलर स्लिव ट्रेड यानि त्रिकुनी दास बैपार दौरा किया जाता था इस लेवर को कमी को पूरा करने के लिए हैं इरोप फिरका और अमिर्का के बीच में ट्रेंगुलर स्लिव ट्रेड यानि त्रिकुनी दास बैपार किया जाता था उससे पूरा किया जाता था इस स्लिव ट्रेड का अस्टार्टिंग कब हुआ तो 17 सेंचुरी से अस्टार्टिंग हुआ हैं दासों का जो बैपार करने का जो सिस्टम हुआ स्टार्टिंग सेंचुरी में स्टार्ट हुआ और फिर इस जो दास को लाने के लिए जो सिलेवरी लोग थे उसको लाने के लिए फ्रेंच मर्चेंट जो फ्रांस का जो बैपारी थे वे बोर्दे और या फिर नास्ते बोर्दे या नास्ते बोर्दे या और नास्ते ते पोर्ट से वो फिरकन कोश्ट जो फिरकन किनारे वले छेतर पर जहाद ले जाते थे और वहां से तास लोग के वहां से लाते थे फिर दास लोग को वहां से लाकर लाने के पहले वहां क्या होता था एक ब्रांड दिया जाता था उन लोग के एक ब्रांड के तौर पर ये हमारा है एक दाग दिया जाता था उसमें पहशान एक दिया जाता था स्लेवरी गॉस वहां से जो दास लोग थे उसको और फिर उसको हथकड़ी भी पनाया जाता था तब उसको अट्लांटिक ओसियन के पार करेवियन कंट्री में उसको थ्री मन्थ तक के बहुत लॉंग ट्रेवल किया जाता था समुंदरी यात्रा के लिए उसको क्या कहता था जहाज में ठुश्टुस के भर दिया जाता पैक कर दिया जाता लगता कि पैक हो गया है तो इससे पैक करके उसको लाया जाता था ठीक है और फिर उसे Plantation के लिए जो Plantation Honor थे जो बगान के मालिक जो मालिक थे उससे उसको बेज देते थे Plantation Honor से उसको बेज देते थे ठीक है और फिर एक चीज इसमें है जिससे क्या होता था वहां की जो इसी दास लोग थे उससे क्या होता था से लेवर के थो ही इरोपिय मार्केट जो था इरोप का उसमें सुगर का कॉफी का या इंड़को नील का जो डिमांड होता था इसी से पुरा किया जाता था ठीक है और इनी सिलिवरी के कारण बोर्दी और नास्ते जो पोर्ट था एक एकनोमिक प्रुस्परिटी यानि एक सम्रिद नगर हो गया बहुत पैसा वाला नगर एक सिटी बन गया होँ है वर्दे और नास्ते पर्ट जो है जो city में converting हो गया city बन गया इसी दास को लाने जाने के लिए जो लाया जाता था इसी के कारण वहां पर city बन गया ठीक है आगे हम लोग जानेंगे तो जाने किस तरह से दास को लाया जाता था वहां से और उसे खेती करवाया जाता था भगवाने अब हम जानेंगे कि जो दास प्रथा का जो सिस्टम था उसको किस तरह से समाप्त किया गया तो 18 सेंचुरी में एक फ्रेंच में स्लिवरी जो दास थे उसको बहुत जादा क्रिटिसाइज नहीं किया गया उसको बहुत जादे नेंदा नहीं किया गया तो समझा गया है कि ठीक है अभी 18 सेंचुरी था और इसके लिए क्या हुआ नेशनल असिम्पली था उस समय वहाँ पर लॉंग डिबेट हुआ क्या हुआ कि जो हमारे जो कोल्नी में जो राते हैं उपनिवेस में उसको भी राइट दिया जाए जो मूल अधिकार है वेक्ति का राइट टु मैन उसको सभी all friends को दिया जाए ठीक है दिया जाए या नहीं दिया जाए या प्लानिंग किया गया कि दिया जाए या नहीं दिया जाए लेकिन जो इसी slavery जो दास पर था उसी पर जो depend थे कौन ओहां के बिजनेस मैन जो बिजनेस मैन थे जो उसी पर depend थे दास लोग पर ही income होता था उसी से काम भी करवाते थे तो क्या होए कि नहीं ऐसा कैसे दिया जाएगा सभी को मूल अधिकार नहीं दिया जा सकता है इसलिए ओपोजिशन में हो गए है और बिरोध करने लगए है जिसके कारण क्या होए कि national assembly में कोई भी लापास नहीं हुआ इससे समंधित दास बेपार से समंधित ठीक है लेकिन क्या हुआ बाद में फिर 1794 में 1794 में एक convention में French colony में all slavery जो इतना भी थे दास लोग उसको मुक्त करने का फ्री करने का एक कानून पास कर दिया गया था फाइनलरी कब किया 1794 में किसके थुरू convention में एक ठीक है free yourself in the French फिर इसके आगे हम लोग जानेंगे लेकिन ये क्या रहा कि short term के लिए ही इसको रहा मेजर किया गया बहुत कम समय के लिए रहा फिर इसके 10 येर बाद क्या हुआ कि नेपोलियन आया नेपोलियन जब आया तो फिर से स्लिवरी का जो दास का जो सिस्टम था दास पर था उसको फिर से स्टार्ट कर दिया जिससे क्या हुआ कि वहां के जो बगान मालिक थे जो plantation owner बगान मालिक को economic interest के लिए फिर से ओ फिर की निग्रों की फिर से ओ गुलाम बनाना स्टार्ट कर दिया उनको freedom मिल गया था सो तंता मिल गयी थी कि इसको गुलाम बना सकता है निपोलियन के समय में ऐसा मिला था ठीक है लेकिन फिर last में finally रूप से फ्रेंच कोल्नी में इदास परथा का आंध हुआ 1848 में 1848 में इबलिष्ट किया गया इफाइनली रूप से इबलिष्ट किया गया slavery system जो था उसको समाप्त कर दिया गा दास परथा का नमिलन कर दिया ठीक है इस तरह से आज हम लोग जाने evolution of slavery दास परथा का नमिलन किस तरह से अंध किया गया दास परथा के उसके बारे में हम लोग जाने ठीक है ओके